Hello everyone, welcome to class 24। So guys, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि डेली मॉर्निंग में 5 ए एम पे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं कई सारे ऐसे महत्वपूर्ण सवाल जो कि आपके डेली के करंट अफेयर के होते हैं। और डेली सुबह 5 बजे हम लोग 10 सवाल कवर करते हैं ताकि आपको डेली एग्जाम में किसी भी तरीके से ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट ना करना पड़े, आप इजीली जो है वो अपने करंट अफेयर के क्वेश्चन है जो कि कर सको। तो आज भी यही करने वाले हैं, 10 क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। सुबह 5 बजे ये क्लास हो रही है, सवा सात बजे आपका हिंदू एनालिसिस होता है और 8 बजे वाली क्लास हम लोग जो है वो उसको वीकली है जो कि करने वाले हैं। अब से हर सैटरडे को हम लोग एक लॉन्ग क्लास करेंगे 2-3 घंटे की, उसके अंदर हम लोग एक टॉपिक है जो कि कवर करेंगे। ऑलराइट, इस क्लास की पीडीएफ आपको क्लास 24 पे मिल जाएगी, वहां पे आपको इससे संबंधित 10 सवाल भी जो है आज के करंट अफेयर से संबंधित मिल जाएंगे। चलिए पहला सवाल देखते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है सुपर रैपिड गन माउंट को लेकर। 3000 करोड़ रुपए का यह प्रोजेक्ट है। किसके साथ में यह प्रोजेक्ट किया है ये आपको दोस्तों बताना है, ठीक है। अपग्रेडेड सुपर रैपिड गन 3000 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है और ये किसके साथ में रिसेंटली भेल के साथ में दोस्तों किया गया है, ठीक है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड आपको मालूम है भारत की पीएसयू है और बहुत ही पुरानी पीएसयू है। इसके साथ में एग्रीमेंट है जो कि रिसेंटली किया गया है। अगर आप देखोगे तो नियर बाय तीन हज़ार रुपये का, तीन हज़ार करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। 16 upgraded super rapid gun mount है जो कि हम लोग ले रहे हैं इक्विपमेंट के साथ में, है ना। सेंट्रल पब्लिक सेक्टर कंपनी है, गवर्नमेंट के द्वारा ओन्ड है और इसको 1956 में भेल कंपनी को जो है वो स्टैब्लिश किया गया था। उस ज़माने में हमने सोवियत टेक्नोलॉजी को यूज़ करके सोवियत की हेल्प से जो है हमने इसको सेटअप किया था और दिल्ली के अंदर ही आपको इसका हेडक्वार्टर है जो कि देखने को मिलेगा। Aerospace, defence, locomotive, nuclear power, rail transport सबके अंदर ये काम करती है। इसके जो चेयरपर्सन है भेल के आज के टाइम पे वो है मूर्ति साहब, के एस मूर्ति उनका नाम है। और ये हमारे लिए न्यूक्लियर रिएक्टर भी बनाती है, इलेक्ट्रिक मोटर बनाती है, बॉयलर्स, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, बहुत कुछ है जिसका जो कि काम है करती है। नेक्स्ट सवाल है आपका, माहे, मालवान और मंगलोर हाल ही में लॉन्च किए गए किन उत्पादों के नाम है? उत्पादन की बात करें तो ये तीन चीजें हमने रिसेंटली लॉन्च करी है, तीन पुरानी चीजों को रिप्लेस करके, है ना। और ठीक है, तो ये आपको बताना है कि ये क्या है एक्चुअली के अंदर, जल्दी बताइए। ये दोस्तों हमने अभी रिसेंटली जो है ना, ये एंटी सबमरीन वॉरशिप है जो कि हमने लॉन्च करी है, एंटी सबमरीन वॉरशिप। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीन शिप है जो कि हमने सीरीज के अंदर लॉन्च करी है और 78 मीटर लॉन्ग ये वेसल्स हैं और काफ़ी अपग्रेडेड है जो कि हमने इनको किया है। ओके, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किसके द्वारा इसको, जो कोची शिपयार्ड है उसके द्वारा बनाया गया। 2019 के अंदर ये कॉन्ट्रैक्ट है जो कि साइन किया गया था। कंप्लीटली इंडिजीनियस डेवलप है, इसके अंदर अंडर वाटर सेंसर्स भी, सेंसर भी हैं, एंटी सबमरीन ऑपरेशन है जो कि कोस्टल वाटर के अंदर करने की इसकी कैपेबिलिटी है जो कि आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा ये जो रिप्लेस करेगी वो अभय क्लास के जो पुराने थे ना उनको रिप्लेस करेगी। पहले अभय क्लास के हमारे ए एस डब्ल्यू हुआ करते थे, उनको रिप्लेस करने का काम करेगी। 25 नॉट इसकी स्पीड है और इसका इंडोरेंस जो है ना वो आप देख सकते हो 18 नॉटिकल माइल्स तक है, जो कि ये इंडोरेंस है इसका, ठीक है। और ऑपरेशन एयरक्राफ्ट के साथ में और रेस्क्यू एंड सर्च मिशन के अंदर भी ये काम है जो कि आएगी, ठीक है। कोची शिपयार्ड के द्वारा बनाए गए 8 ऐसे सबमरीन वॉरफेयर है जो कि हमने रिसेंटली बिल्ड करे हैं। अगला सवाल है, बीमा क्षेत्र पर डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण अधिनियम के प्रभाव की जांच के लिए किस संस्था ने एक कार्यबल का गठन किया है? Impact of digital personal data protection act के बारे में आपको बताना है। यहाँ पे जब आपसे पूछा जाए कि जब डेटा प्रोटेक्शन के बारे में, इंश्योरेंस के बारे में, तो मेजरली जो आंसर निकल के आएगा वो हमेशा आपका I R D I है, जो कि I R D I है जो कि निकल के आएगा, ठीक है। तो I R D I आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है जो कि होगा। ऑलराइट, तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है ना I R D I, ये insurance regulatory and development authority of India statutory body है, सरकार के द्वारा इसको बनाया गया किसी काम के लिए, इंश्योरेंस देखने के लिए, स्टैचुरी बॉडी है, है ना। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में काम करती है, रेगुलेट करना, लाइसेंस देना इंश्योरेंस और री इंश्योरेंस इंडस्ट्री को। ये एक्ट आया था 1999 के अंदर, पार्लियामेंट के द्वारा पास किया गया था। इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको मिलेगा हैदराबाद के अंदर, ठीक है। और 2000 पहले 2001 में तो, तो ये दिल्ली में था इसका हेडक्वार्टर, बाद में तेलंगाना हैदराबाद के अंदर है जो कि किया गया। अभी यहाँ पे जो हेड है उनका नाम है देबाशीष पांडा, ठीक है। ये चेयरपर्सन है जो कि अभी इसके बने हुए हैं। 10 मेंबर की ये बॉडी है जिसमें चेयरमैन, 5 फुल टाइम मेंबर, 4 पार्ट टाइम मेंबर है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट करे जाते हैं। समझ गए। चलिए अगला सवाल देखते हैं यहाँ पे। तो इनके द्वारा रिसेंटली ये एग्जामिन किया गया कि डिजिटल डेटा प्रोटेक्शन एक्ट 2023 में जो इंश्योरेंस सेक्टर में आ रहा है उसको कैसे मैनेज किया जाएगा। ऑनलाइन सुरक्षा और डिजिटल नागरिकता के बारे में छात्रों और शिक्षकों के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए किस राज्य ने मेटा के साथ में सहयोग किया है ताकि एजुकेटर और स्टूडेंट ऑनलाइन सेफ्टी के साथ में पढ़ाई कर सकें। डिजिटल सिटीजनशिप को लेकर यहाँ पे चर्चा करी गई। कौन सा राज्य है? यह कर्नाटका। कर्नाटका ने मेटा फेसबुक के साथ में मिलकर है जो कि ये लेटर ऑफ इंटेंट है जो कि साइन किया है ताकि दोनों मिलकर स्टूडेंट और एजुकेटर के बीच में ऑनलाइन सेफ्टी और डिजिटल सिटीजनशिप को लेकर है जो कि काम कर सके। स्टेट गवर्नमेंट प्लान कर रही है 1 लाख टीचर्स को, 10 लाख स्टूडेंट को digital safety A R V R skill जो है 2025 तक अवेलेबल करवाने को लेकर। 13वीं सीनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का खिताब किस राज्य ने जीता है? हॉकी चैंपियनशिप के बारे में बात हो रही है और दोस्तों पंजाब की टीम बहुत ही अच्छी है तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। और हरमनप्रीत सिंह है जो कि इसके अभी कैप्टन है, है ना। अर्लियर तमिलनाडु ने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता था कर्नाटका को हटा हरा के। जोशीमठ में पुनः प्राप्ति और पुनर्निर्माण योजना के लिए राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया कोष द्वारा कितनी वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी? आपको मालूम ही है जोशीमठ क्राइसिस हुए थे अभी कुछ टाइम पहले, तो वहाँ पे बहुत बड़ा डिजास्टर आया, नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड जो है है ना, उसके द्वारा क्या किया जा रहा है, कुछ पैसा दिया जा रहा है जोशीमठ को डेवलपमेंट के लिए, और ये कितना एक हज़ार करोड़ रुपए है जो कि दिया जाएगा। समझ गए। नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स है जो कि 2005 में डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के माध्यम से दोस्तों काम करती है, बनाई गई थी। चेयरपर्सन जो होते हैं दोस्तों, इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपसे पेपर में पूछेंगे एनडीएमए के चेयरपर्सन कौन होते हैं। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के जो चेयरमैन होते हैं वो हमेशा प्रधानमंत्री होते हैं। समझ गए। 2006 में मैनेजमेंट अथॉरिटी को बनाया गया, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, तेरह हज़ार लोग इसमें काम करते हैं। और अभी जो इसके हेड है वो है अतुल, अतुल करवाल है जो कि अभी इसके हेड है। ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में ये बॉडी है जो कि आती है। एक हज़ार करोड़ रुपए जो है इनके द्वारा दिए गए। भारत द्वारा खरीदे जा रहे नए विमान, विमान वाहक पोत की प्रमुख विशेषता क्या है? हम अभी रिसेंटली एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि दोस्तों परचेज कर रहे हैं। इसकी जो पावर है ना वो क्या है कि ये 28 फाइटर जेट को और हेलीकॉप्टर को अकोमोडेट कर सकती है। 28 फाइटर जेट, आप सोचिए मतलब कितना बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि अट्ठाईस, 28 फाइटर जेट को जो है वो कैरी कर सकता है, है ना, अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। तो रिसेंटली इस कैपेसिटी के एयरक्राफ्ट कैरियर हैं जो कि अभी हम लोग डील कर रहे हैं और हम लोग ले रहे हैं। ठीक है, आप बताइए क्या नाम है जो कि इसका हो सकता है, अगर आपको बताइए कौन सा किसके द्वारा लिया जा रहा है, क्या लिया जा रहा है, बताइए। ये हम लोग हमारे खुद का स्वदेशी बना रहे हैं, ठीक है, ये हमारा खुद का है, मतलब डिज़ाइन हमने किया है, ये हमने खुद ने किया है। दूसरा हम लोग इसको, दूसरा ये स्वदेशी विमान वाहक पोत है जो कि आप मान सकते हैं। ठीक है, इंडी-, इंडिजिनियसली बनाया मतलब हमने इसको, ये अच्छी बात है हमारे लिए। जल्दी बताइए। और लगभग इसका बजट कितना होगा? चालीस हजार करोड़ रुपए का इसका बजट होगा। ठीक है, और चीन जो धीरे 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 जो हमारे इंडियन ओशन में बढ़ रहा है ना, उसको लेकर ही जो है ये काम किया जा रहा है। इसका नाम होगा आई, ठीक है, एस ए सेकंड जो है इस नाम से इसको जाना जाएगा। I A, I A C, I A C नाम है इसका, I A C Indian aircraft carrier second, ये इसका नाम है जो कि दिया जाएगा। ठीक है, हो सकता है बाद में इसको जब ये बन के आ जाए तब इसको नाम चेंज करते, लेकिन अभी इसको फिलहाल इसी नाम से जाना जाएगा। ओके, और इसको काफ़ी, इसकी कैपेबिलिटीज़ काफ़ी ज़बरदस्त है। I S C second की चालीस हज़ार करोड़ रुपए जो है इसको लगने वाले हैं। इससे पहले जो हमने बनाया था वो हमारा क्या था, विक्रांत, है ना। इससे पहले जो स्वदेशी था ना विक्रांत था, और अभी हमारा दूसरा है। नेक्स्ट है एम्पलीफी 2.0 पोर्टल जो लॉन्च किया गया ministry of housing and urban affairs के द्वारा, ये क्या काम करेगा? ये दोस्तों डाटा को क्या करेगा, सेंट्रलाइजेशन करने का काम है जो कि करेगा अर्बन डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। तो प्राइमरी गोल जो है वो एम्पलीफी 2.0 का यही है कि वो सेंट्रलाइज करेगा, स्ट्रीमलाइन करेगा नए डाटा को सिटीज के अंदर, अर्बन डेवलपमेंट के अंदर मदद है जो कि करेगा। नेक्स्ट है नागालैंड के इतिहास में 1 दिसंबर 1963 को क्या महत्वपूर्ण है, नागालैंड के बारे में आपको बताना है, ठीक है। नागालैंड की बात करें तो आप सभी को मालूम ही है दोस्तों कि कोहिमा इसकी कैपिटल है, नीफियू रियो अभी इसके चीफ मिनिस्टर हैं, है ना। और रोहोडेंड्रॉन है जो कि अभी यहाँ पे स्टेट का फ्लावर है। पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं है, 20 लाख के आसपास की पॉपुलेशन है। और ये स्टेटहुड डे है दोस्तों जो कि 1 दिसंबर को मनाते हैं। 1 दिसंबर को ही इसका फॉर्मेशन है जो कि हुआ। गवर्नर अभी यहाँ पे कौन है, गणेशन है, ठीक है। और सीएम जो है यहाँ पे नीफियू रियो है जो कि पॉलिटिकल पार्टी है उनकी, एनडीपीपी पॉलिटिकल नाम से उनकी पॉलिटिकल पार्टी है। 60 विधानसभा की, एक लोकसभा राज्यसभा की सीटें देखने को मिलेगी। गुवाहाटी हाईकोर्ट ही है यहाँ जो इनका लगता है, कोहिमा के अंदर इसकी एक बेंच है जो कि है। इंग्लिश यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज है, हर कोई आपको इंग्लिश बोलता हुआ मिलेगा, राइट। और मिथुन यहाँ पे मेंबर है स्टेट का, एल्डर करके यहाँ पे ट्री है, और ट्रेपेगोन है जो कि स्टेट का बर्ड है, रोडोडेंड्रॉन यहाँ का फ्लावर है। एन एच वन स्टेट का हाईवे के अंदर N L S H one है जो कि यहाँ पे काफ़ी फेमस है, जो कि इसका एक तरीके से बैकबोन है जो कि माना जाता है, ठीक है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेटहुड डे है जो कि इसका मनाया जाता है। सोलहवां राज्य है जो कि भारत का नागालैंड बना था। जीडीपी ग्रोथ रेट जुलाई से सितंबर क्वार्टर फाइनेंशियल ईयर 2024 की दोस्तों कितनी रही? तो इस बार हमारी एक्सपेक्टेशन से अच्छी रही ग्रोथ रेट जो कि 7.6% है जो कि देखने को मिली है। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, चक्रवात मिचोंग ये नाम किसके द्वारा दिया गया? रिसेंटली ये देखने को मिला है अभी, तो ये किसके द्वारा ये नाम है जो कि दिया गया है, कौन से कंट्री के द्वारा, ये आपको बताना है। आईबी का बैच लॉन्च हो चुका है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। आईबी एसीआईओ का बैच है, 3 महीने बाद एग्जाम है और अभी किसी क्लासेस, अभी 1-2 क्लासेस हुई है, ज्वाइन कर लीजिएगा। 300 घंटे से भी ज़्यादा का कोर्स है, 50 से ज़्यादा टेस्ट है। आपको tier 1, tier 2, tier 3 तीनों की, यानी कि आपका इंटरव्यू की प्रिपरेशन इसके अंदर इंक्लूडेड है। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, उसके बाद में आईबी के अंदर जाना है, गवर्नमेंट एग्जाम में जाइएगा, फिर आईबी में, और यहीं पर ही आपको कोर्स है जो कि मिल जाएगा और आप इसको यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं भी आपको जीके और करंट अफेयर पढ़ा रहा हूँ। आज के लिए इतना ही गाइस, कल वापस मिलेंगे अभी 7 बजे वाली क्लास में। Thank you everyone, good bye and have a nice day.